मित्रों नमस्कार। और देखिए, मैं एक शब्द है, सारी की सारी जो मनुष्य की सोच है और मनुष्य के क्रियाकलाप हैं और जो ये सृष्टि का सारा का सारा कारोबार है, वो कहीं ना कहीं धरती के इर्द गिर्द घूमता है। ये जो मेरी धरती है ना, पृथ्वी, सारी के सारे विषय हों, पदार्थ हों, सब का केंद्र बिंदु है धरती। और धरती के बारे में कहा गया है कि धरती को माँ कहते हैं और माँ जिसकी माँ जिंदा है, जिसकी माँ जिंदा है, उनके बच्चों को कभी कोई तकलीफ होने वाली नहीं है। छित जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व मिल बना शरीरा। ये पंच महाभूत है। जितनी भी जीव जगत की माया दिखती है धरती के ऊपर, सारी की सारी माया छित जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व मिल बना शरीरा। यानी मेरा शरीर हो, किसी जीव का शरीर हो, गाय, भैंस, हाथी, वनस्पतियाँ, सारे जीवों का शरीर, चौरासी लाख योनियों के जीवों का शरीर धरती, पानी, हवा, आकाश और अग्नि से मिलकर के बना। ये दुनिया जानती है, वेदों में आप पढ़ लीजिए, इतना ही सा सूत्र। लेकिन सबसे पहले कौन बना? तो सबसे पहले पंच महाभूतों ने वनस्पति जगत को पैदा किया। चूँकि वनस्पतियों के बाद जीव आएँगे, जीवों का भोजन वनस्पतियां होंगी। अगर जीव पहले आ जाएँगे तो जीव खाएगा क्या? इसके लिए सबसे पहले वनस्पतियां आईं, उसके पीछे से जीव आए और इस पंच महाभूत ने दो प्रकार के जीव पैदा किए। एक वो जीव जो वनस्पतियां खाएँगे, एक वो जीव जो वनस्पतियां नहीं खाएँगे, जो जीव को खाएँगे। लेकिन अल्टीमेटली अगर किसी जीव ने जीव को खाया तो जिस जीव को खाया उस जीव ने तो वनस्पतियां ही खाई है ना। सेम कहानी मनुष्य के लिए थी वैसे कि अगर विज्ञान के अनुसार देखें, मनुष्य का जो आंतों का सिस्टम है, जो डाइजेशन सिस्टम है, जो दांतों का रचना है, अकॉर्डिंग टू उसके तो कहा गया कि मनुष्य को मांस नहीं खाना चाहिए, लेकिन मनुष्य भी मांस खाने लगा, वो बात अलग की है। चलिए, मेरे जीवन में, इस संसार में जितनी भी उथल पुथल है, जितनी भी घटनाएँ, दुर्घटनाएँ, समस्याओं का जंजाल खड़ा हुआ है, जो समस्याओं का बाजार गर्म है, उसके पीछे की वजह सिर्फ एक है और वो है धरती माँ। कैसे?
ये फ़ूड चैन है। <clears throat> सिंपल सी कहानी है कि वनस्पतियों को भोजन कहाँ से मिलता है? तो वनस्पतियाँ धरती को नहीं खाती, वनस्पतियाँ धरती में उगती हैं, लेकिन इनका भोजन क्या है? देखिए आप, धरती में वनस्पतियाँ उगती हैं, वनस्पतियों को शाकाहारी जीव खाते हैं, शाकाहारी जीव को मांसाहारी जीव खाते हैं, सारी वनस्पतियों को फिर मनुष्य खाता है। और आप कल्पना करना, एक सूखे हुए पेड़ को, मरे हुए हाथी को, मरी हुई भैंस को, मरे हुए इंसान को कौन खाता है? तो इनको भी कोई ना कोई खाता होगा। तो इनको मरने के बाद इस सृष्टि में ज़मीन के अंदर नाना प्रकार के बेनिफिशियल ऐसे माइक्रोब्स हैं जो किसी के जीव के नष्ट होने का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि उनका विचारों का और कोई भोजन नहीं है। उनको परमात्मा का निर्देश है, तुम किसी भी जीवित इकाई को नहीं खाओगे, लेकिन हाँ जब मैं मरूंगा तो वो अवश्य खाएँगे। और फिर उनको भी मरना होता है, मरना उनको भी होता है, लाइफ उनकी भी है। तो ये जब जीव मरते हैं तो आपने सुना होगा कि इस ज़मीन में जीवांश की कमी है, फसल इसलिए कमज़ोर है, वनस्पतियाँ भी मांसाहारी हैं। यहाँ कुछ जीवों ने वनस्पतियों को खाया, कुछ जीवों ने जीवों को खाया, मनुष्य ने वनस्पतियों जीवों दोनों को खाया, और ये वनस्पतियाँ विशुद्ध रूप से मांसाहारी हैं, लेकिन फर्क केवल इतना है, ये वनस्पतियाँ किसी जीव का शिकार नहीं करती। ये वनस्पतियाँ जब नेचुरली जो जीव नष्ट हो जाते हैं, उनके जीव द्रव्य को हर वनस्पति की जड़ केवल जीव द्रव्य का प, को पीती है। अब इधर बीच में हुआ क्या, कहानी इतनी सिंपल, अगर इस मनुष्य को ये समझ में आ जाए कि सिस्टम केवल इतना सा है तो खेती में समस्या है कहाँ? नथिंग। खेती में कोई समस्या नहीं, लेकिन समस्या सिर्फ इसलिए है कि बहुत सारे लोगों को एक बहुत बड़ा व्यवसाय खड़ा कर रखा है, उनके अपने निजी स्वार्थ हैं, निजी स्वार्थ के चक्कर में सब पूरे सिस्टम को, इस जो प्राकृतिक सिस्टम है, प्रकृति का जो सिस्टम है, उसको ब्रेक करने की कोशिश भयंकर रूप से की गई है। अब ब्रेक क्या हुआ देखिए आप, उसमें सारे लोग सम्मिलित हैं। ये जो चीज़ें हैं, चाहे मनुष्य मरा हो, अगर मनुष्य मरे हुए मनुष्य को किसी खेत में फेंक दिया जाता, खलिहान में फेंक दिया जाता, बाग बगीचे में फेंक दिया जाता, तो उसको वहाँ के माइक्रोब्स खाते और वो जो लास्ट में जीवांश बचता उसको वनस्पतियाँ खाती। लेकिन मरे हुए मनुष्य को किसी ने नदी में फेंक दिया है, किसी वनस्पति के फसल के अवशेष हैं, अगर वो खेत में फेंक दिए गए होते तो देर सवेर साल, दो साल, तीन साल के बाद उसको माइक्रोब्स ही खाता और माइक्रोब्स के मरने के बाद उसको फसल खाती। तो अभी क्या हुआ कि मैंने जो चीज़ पौराणिक कथाओं में शिव को विष पान करते हैं, शिव भगवान को विष पान करते हैं, और विष पान क्या है कि ये धरती माता शिव है, इसको सारे के सारे विष जो आप जिसको विष समझते हो, मरा हुआ मनुष्य, मरा हुआ जानवर आपके लिए तो विष जैसे ही है, उसको धरती माता ने, शिव ने कहा वो मुझे दे जा और बदले में अमृत ले जा। लेकिन कालांतर में वर्तमान युग के मनुष्य ने धरती को ना पिला करके, विष शिव को ना पिला करके और नदियों के किनारे, सड़कों के किनारे, जलाशयों में ये सारे पदार्थ डालने लगा है। उससे एक चैन ब्रेक हो गई है और वो चैन टूटने के ही परिणाम है कि फसल बढ़ नहीं रही है, फसल में बीमारी लग रही है, फसल में कीड़ा लग रहा है। तो क्या हो रहा है, जितने भी व्यावसायिक लोग थे उन सब की दुकानें चल रही हैं और किसान की दुकान अपनी ख़राब हो गई है, क्योंकि किसान की दुकान वो धरती का पाँच एकड़ का टुकड़ा है और ये पाँच एकड़ के टुकड़े की अहमियत ये सूक्ष्म जीवों की बदौलत है। इसीलिए आज के युग में प्राकृतिक खेती के समय में ये जो जीवामृत की कहानी है वो कहानी यहाँ से शुरू होती है। नमस्कार।